ALPHABETICALSERIES की आप आपकी दूसरी क्लास है। If ALPHABETICALSERIES is written in, in the reverse order then which letter will be fifth to the left of fourth from the right end. First class में हमने फर्स्ट सीरीज पढ़ी थी जो कि हमारी ए टू जेड थी, मतलब कि नॉर्मल सीरीज थी, ए से शुरू होकर जेड पर ख़त्म होती थी। लेकिन ये जो है हमारी रिवर्स सीरीज है, इसको हम लास्ट से काउंट करेंगे, जेड से शुरू होगी, जेड का नंबर इसमें वन होगा, वाई का सेकंड होगा और ए का यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स नंबर होगा। मतलब कि बिल्कुल रिवर्स सीरीज होगी ये, बिल्कुल लास्ट से शुरू काउंट करेंगे हम इसमें। तो इसमें हमसे पूछा गया है, अब देखिए मैंने आपको बताया था कि हमेशा लास्ट वाली पोजीशन लेनी है राइट से फोर्थ। अब ये रिवर्स सीरीज है तो इसमें क्या होगा, लेफ्ट वाले जो लेफ्ट से जो हम काउंट करेंगे वो हमारा राइट में कन्वर्ट हो जाएगा और राइट वाला लेफ्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब कि लेफ्ट अगर हम इसको लेफ्ट से काउंट करते हैं तो ये हमारा ट्वेंटी सिक्स है और राइट से ये वन पर है, और इसका जो ओरिजिनल नंबर वो क्या है, वन होता है, जो कि नॉर्मल सीरीज का होता है। तो इ-, ऐ-, इसी तरह से हमारा ये राइट है तो हम इसको राइट की जगह राइट में लिखकर ये लेफ्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, तो इसको हम लेफ्ट मान के चलेंगे। तो यहाँ पर फोर और यहाँ पर राइट और लेफ्ट अपोजिट है, अपोजिट है तो प्लस हो जाएगा नाइन, नाइन पर हमारा क्या आता है, आई। ठीक है, अब एक और क्वेश्चन ले लेते हैं यहीं पर। अगर मैं यहाँ पर सेवन्थ कर दूँ और यहाँ पर सेवनटीन और दोनों को सेम साइड कर देता हूँ राइट, तो अब क्या करेंगे, राइट से शुरू करा, राइट को हमने लेफ्ट मान लिया क्योंकि लेफ्ट में कन्वर्ट हो गया, और ये क्या है, सेम साइड है तो माइनस हो जाएगा, सेवनटीन माइनस सेवन टेन, टेन पर हमारा क्या आता है, जे, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अब इसमें देखिएगा, इसमें हमें क्या दिया गया है, लेफ्ट से, लेफ्ट को हमने राइट में कन्वर्ट करा था तो राइट से, और ये हमारा लेफ्ट और राइट अपोजिट है, अपोजिट है तो प्लस होएगा, फोर प्लस सेवन कितना हो गया, इलेवन। लेकिन ये क्या है, राइट से है, राइट को लेफ्ट में कन्वर्ट करना है तो ट्वेंटी सेवन में से माइनस कर देंगे, कितना हो गया? सिक्सटीन। सिक्सटीन पर क्या आता है? पी। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिएगा क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। If every alternative letter starting from A is deleted then which letter will be fourth to the right of fifth from the left end. तो इसमें हमें क्या बोला गया है कि स्टार्टिंग फ्रॉम ए, ए से स्टार्ट करते हुए हर एक लेटर डिलीट कर दिया, मतलब कि सबसे पहले ए डिलीट हुआ, ए के बाद क्या आता है? बी, बी के बाद सी डिलीट हो गया, सी के बाद क्या आता है? डी, ये डिलीट कर दिया है, ये डिलीट कर दिया है। इसके बाद क्या आता है? ई, जो कि हमने डिलीट कर दिया है, एफ आ गया। तो ये हमारा B D F two four six, तो ये हमारा क्या है? ये हमारी इवन सीरीज है, इवन सीरीज है। यहाँ से हम इस तरीके से इसको पहचानेंगे, इस स्टेटमेंट को इस तरीके से हम पहचानेंगे कि ये हमारी इवन सीरीज है और ये आप लोगों की थर्ड टाइप है। ठीक है, तो अब क्वेश्चन को हम कैसे हैंडल करते हैं, अब ये देखिएगा लेफ्ट से दिया गया है फिफ्थ, फिफ्थ और लेफ्ट और राइट अपोजिट है, अपोजिट में क्या होता है? Plus five plus four nine. अब आप लोगों को एक बात पता है, जो हमारी नॉर्मल सीरीज होती है उसमें हमारे टोटल ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट्स होते हैं। यहाँ पर इवन और ऑड सीरीज में जो हमारा ऑल्टरनेट नंबर जो है डिलीट हो जाता है तो हमारे अल्फ़ाबेट्स टोटल थर्टीन रह जाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर लेफ्ट से नाइन आ गया है, नाइन आ गया। अगर हम यहाँ पर नाइन गिनेंगे तो one two three four five six, लेकिन हमारे बीच में से अल्फ़ाबेट्स मिसिंग भी तो है, डिलीट भी तो है, तो इसलिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, इंटू टू कर देंगे। कितना हो गया? एटीन। एटीन पर क्या आता है? और ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अब देखिएगा यहाँ पर क्या बोला गया है, if every alternate letter starting from A is deleted, मतलब कि आपको देखते ही पता चल गया है ए से डिलीट हो रहा है, मतलब कि ये इवन सीरीज है। तो अब यहाँ पर क्या करते हैं हम, दोनों अपोजिट है, अपोजिट है तो क्या होगा यहाँ पर प्लस हो जाएगा, five plus five ten, ten into two, क्योंकि हमारा एवरी ऑल्टरनेट नंबर डिलीट है इसलिए हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये क्या हो गया ट्वेंटी, ट्वेंटी पर क्या आता है हमारा टी। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगर यहीं पर हम इसको चेंज कर कर यहाँ पर हम लेफ्ट ले लेते हैं, फोर्थ लेफ्ट, ठीक है, तो अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, राइट से गिवन है, अपोजिट है, अपोजिट है तो क्या होगा, प्लस फाइव प्लस फोर नाइन। ठीक है, लेकिन नाइन नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, इंटू टू एट्टीन, एट्टीन है, लेकिन यहाँ पर क्या है हमारे टोटल ये क्या थे अल्फ़ाबेट्स ट्वेंटी सिक्स थे वहाँ पर, नॉर्मल सीरीज में ट्वेंटी सिक्स थे, लेकिन यहाँ पर कितने हैं हमारे थर्टीन है, तो हम वहाँ पर ट्वेंटी सेवन में से माइनस करते थे, तो यहाँ पर हम ट्वेंटी सेवन में से माइनस नहीं करेंगे, यहाँ पर हम फोर्टीन में से माइनस करेंगे। ठीक है, फोर्टीन में से माइनस करेंगे तो यहाँ पर ये इंटू टू से पहले ही करेंगे हम, हम अपने क्वेश्चन को कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाएंगे, तो यहीं पर हम कर-, करेंगे nine, fourteen minus nine five, five into two ten, और टेन पर हमारा क्या आता है जे, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अब देखिएगा, if every alternate letter starting from B is deleted then which letter will be fifth to the right of fourth from the left end. अब यहाँ पर उन्होंने हमें क्या बोला है, बी से शुरू करके हर एक लेटर डिलीट कर दिया गया, मतलब कि सबसे पहले बी डिलीट हुआ, फिर उसके बाद डी डिलीट हुआ। तो आप लोगों को क्या समझ आ रहा है, ये हमारी और सीरीज है और ये हमारा फोर्थ टाइप है, फोर्थ टाइप का क्वेश्चन है। और सीरीज है तो आप लोगों को पता है कि थर्टीन अल्फ़ाबेट्स होंगे टोटल। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, लेफ्ट से गिवन है, अपोजिट है तो प्लस फोर प्लस फाइव क्या हो गया नाइन, नाइन हो गया। अब उसमें क्या करते थे हम, एवरी ऑल्टरनेट नंबर डिलीट है तो हम क्या करते थे इंटू टू, इंटू टू। अगर हम यहाँ पर इंटू टू करेंगे तो ये क्या हो जाएगा एटीन, और एटीन पर हमारा आता है आर। एटीन ये हमारा क्या है, इवन सीरीज का डिजिट है, अल्फ़ाबेट इवन सीरीज का है, लेकिन हमें तो और सीरीज में आंसर चाहिए, तो हम इसमें क्या करते हैं माइनस वन कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अब हमारा क्या होगा, ये nine into two eighteen minus one seventeen, तो सेवनटीन पर हमारा क्या आता है क्यू, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें देखिएगा, if every alternative letter starting from B is deleted, B से डिलीट हो रहा है मतलब कि ये हमारी कौन सी सीरीज हो गई, और सीरीज हो गई। ठीक है, और यहाँ पर क्या है, लेफ्ट से पोजीशन दी है, लेफ्ट और लेफ्ट सेम है तो माइनस हो जाएगा, टेन माइनस फाइव, फाइव हो गया, इंटू टू माइनस वन, क्योंकि और सीरीज है इसलिए इंटू टू माइनस वन, और अगर हमारी इवन सीरीज होती तो हमारा सिर्फ इंटू टू होता है। तो यहाँ पर ten minus one nine, nine पर हमारा क्या आता है आई। ठीक है, यहीं पर हम एक और क्वेश्चन ले लेते हैं।
अगर हमें दोनों पोजीशंस राइट से गिवन हो तो राइट से हम क्या करते हैं, राइट से लिया टेन, मतलब अपोज मतलब सेम है तो माइनस हो जाएगा, टेन माइनस फाइव, फाइव हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या करना है, थर्टीन टोटल अल्फ़ाबेट्स थे, लेकिन हमें क्या करना है, राइट को लेफ्ट में कन्वर्ट करने के लिए फोर्टीन में से माइनस करना है। फोर्टीन माइनस फाइव कितना हो गया, नाइन। और यहाँ पर हमारी कौन सी सीरीज है, ये ओड सीरीज है, इसलिए इंटू टू माइनस वन, तो यहाँ पर एटीन माइनस वन कितना हो गया, सेवनटीन। सेवनटीन पर हमारा आता है क्यू, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।